दोस्तों, आज का वीडियो SIP यानी सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान पर होने वाला है, क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स आए हैं कि सर SIP क्या होता है, इस पर एक वीडियो बनाइए, Mutual Fund क्या होता है, इस पर एक वीडियो बनाइए और हमें बताइए हम किस तरह से SIP को स्टार्ट कर सकते हैं, SIP होता क्या है। बहुत सारे कंफ्यूजन है आप लोगों के मन में, तो आज के इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देख लीजिएगा। SIP और Mutual Fund को लेकर के आपके मन में जो भी डाउट्स हैं सारे के सारे क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। बाकी अगर कोई डाउट रह जाता है आपके मन में तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर हमें डीएम कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवाल का रिप्लाई करने का। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले हम आपको SIP यानी सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान की पावर दिखाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग देखिए और आपको नतीजे जो आएंगे वो चौंकाने वाले होंगे। आप लोगों को मैं SIP की पावर दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आपको कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलता है SIP पर। आपने जितना रिटर्न सोचा नहीं होगा, आपको उतना जबरदस्त रिटर्न SIP से आपको मिलता है। तो मैं आपको सबसे पहले रिटर्न दिखा देता हूं कि SIP की आप पावर देख लीजिए कि आपको कितना रिटर्न मिल सकता है SIP करवाने से। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने SIP calculator open कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर जो मंथली इंस्टॉलमेंट है वो पाँच सौ रुपये है, यानी पाँच सौ रुपये ही आपको प्रति मंथ देना है, यानी हर महीने आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये देने हैं और आपको जो रिटर्न मिलने वाला है वो पंद्रह परसेंट मैंने यहाँ पर सेट कर दिया है। दोस्तों SIP में आपको पंद्रह से बीस परसेंट का रिटर्न बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आप पिछले तीन चार सालों का देख लीजिएगा, आपको जो रिटर्न मिलता है SIP में वो पंद्रह से बीस परसेंट से भी उध-, अधिक होता है। कुछ जगह तो जो SIP का जो रिटर्न मिला है वो बीस परसेंट से भी ऊपर है, चौबीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, छब्बीस परसेंट तक के रिटर्न मिले हैं लोगों को। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मली जो कि पंद्रह परसेंट आपको मिल ही जाता है अगर आप थोड़ा लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो वहां पर आपको पंद्रह परसेंट का जो इंटरेस्ट है वो मिल ही जाता है। तो मैं यहाँ पर पंद्रह परसेंट ही आपको दिखा रहा हूँ। उसके बाद टाइम पीरियड मैंने दस साल रखा है कि मान लीजिए आप पाँच सौ रुपये प्रतिमाह जमा करते हैं और दस साल तक अपनी SIP को चलाते हैं तो दोस्तों आपका जो जमा होगा वो सिर्फ साठ हजार रुपये होगा दस वर्षों में। और उसके बाद आपको जो टोटल वैल्यू मिलेगी वो एक लाख उनतालीस हजार रुपए, यानी लगभग एक लाख चालीस हजार रुपए मिलेगा। अब दोस्तों मैं आपको SIP और कंपाउंडिंग की पावर दिखाता हूं कि यही आप अमाउंट सेम रखिए, रिटर्न आपका जो पंद्रह परसेंट ही रहने वाला है मैं वो भी सेम रखूंगा और अमाउंट भी सेम रखूंगा, सिर्फ और सिर्फ हम यहाँ पर टाइम पीरियड बढ़ा देते हैं। तो दोस्तों अब मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूं कि अगर मैं इसे पंद्रह साल के लिए कर देता हूं, पाँच सौ रुपये आप पंद्रह साल तक देते हैं तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि आपका जो पैसा जमा होगा वो नब्बे हजार रुपये होगा पंद्रह वर्षों में। और दोस्तों टोटल आपको जो वैल्यू मिलने वाली है वो तीन लाख चालीस हजार रुपए हो जाएगी। आपने टाइम सिर्फ पांच वर्ष बढ़ाया और आपका अमाउंट कितना बढ़ गया, दो लाख रुपए। अब दोस्तों SIP की पावर अब देखिए, यही मान लीजिए आप इसे बीस सालों के लिए करा देते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप पांच सौ रुपए ही प्र-, प्रतिमाह दे रहे हैं और बीस वर्षों तक के लिए अगर आप SIP करा देते हैं तो दोस्तों आपको जो अमाउंट मिलने वाला है ना वो सात लाख सत्तावन हजार रुपए मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इसी रेट ऑफ इंटरेस्ट से, इसी पंद्रह परसेंट के रिटर्न से आपको जो अमाउंट मिलेगा वो सात लाख सत्तावन हजार रुपए होगा। और दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूं असली चीज तो अब है जो अब आपको देखना चाहिए। दोस्तों यही आप लोग देख लीजिए, अगर ये टाइम पीरियड में बढ़ा करके यहाँ पर इसे 30 साल कर देता हूं, मान लीजिए अगर आप SIP को अपनी चूंकि दे ही कितना रहे हैं, आप पाँच सौ रुपये महीना दे रहे हैं, आप दे सकते हैं। और अगर आपकी उम्र 30 साल है अभी और आप पाँच सौ रुपये महीना देना स्टार्ट कर दिए और इसे 30 साल तक आप देते रहे, तो दोस्तों जब आपकी रिटायरमेंट के टाइम होगा ना, जब आप काम करना बंद करेंगे, चाहे आप गवर्नमेंट सर्वेंट हो या आप किसी प्राइवेट सेक्टर में हो, जब आप काम करना बंद करेंगे, अपना रिटायरमेंट लेंगे, अपने घर बैठेंगे, तो दोस्तों आपको जो अमाउंट मिलेगा आपने सोचा नहीं होगा कितना होगा। दोस्तों वो अमाउंट होगा पैंतीस लाख चार हजार रुपए। जी हाँ दोस्तों, और इससे भी ज्यादा हो सकता है। मार्केट में कुछ अप डाउन लगे रहते हैं, थोड़ा सा अमाउंट ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन जब आप इतने लॉन्ग टाइम के लिए करेंगे तो दोस्तों आपको जो अमाउंट मिलने वाला है वो पैंतीस लाख रुपए होने वाला है। तो दोस्तों देर मत करिए, अगर आप SIP शुरू करना चाहते हैं तो फिर दोस्तों आपको देर बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों SIP में आपको तभी बेनिफिट मिल सकता है जब आप लंबे टाइम के लिए यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे। यहाँ पर आपको कंपाउंडिंग का जो बेनिफिट मिलता है वो लंबे टाइम के लिए मिलता है। अगर आप SIP दो साल के लिए कराना चाहते हैं तो फिर कोई फायदा नहीं होने वाला, क्योंकि हो सकता है मार्केट गिर जाए। लेकिन आप सभी को पता होना चाहिए कि मार्केट गिरने के बाद मार्केट को उठना ही है। जो भी शेयर मार्केट के ग्राफ्स होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कि मार्केट मान लीजिए कल गिर जाता है और उसके हो सकता है कि छह महीने बाद उठे, लेकिन उठना निश्चित है। SIP में दोस्तों हम आपको मोटा मोटा समझा देते हैं SIP और Mutual Fund में अंतर क्या होता है। SIP को दोस्तों आप आरडी समझ सकते हैं, एक तरीके से जो आप बैंक में आरडी करते हैं, मगर बिल्कुल आसान भाषा में आप लोगों को समझाऊं तो यही होता है। आपको इसमें यहाँ पर मंथली आपको कुछ इन्वेस्टमेंट करना होता है, वो पाँच सौ रुपए भी हो सकता है, एक हजार हो सकता है, दो हजार, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार, जैसी आपकी इनकम हो आप उस हिसाब से SIP में प्रतिमाह निवेश कर सकते हैं। बात करें अगर हम Mutual Fund की, तो Mutual Fund यहाँ पर एक एफडी की तरह होता है कि आपके पास दस हजार, बीस हजार, पचास हजार एक मुश्त रुपए आए और आपने Mutual Fund में लगा दिए। जिस तरह से आप एफडी कर देते हैं, फिक्स डिपॉजिट कर देते हैं, आपके पास कोई पैसा आता है तो आप वहां पर फिक्स कर देते हैं और उसके बाद आपको मिल जाता है। तो उसी तरह से अगर आपके पास पैसा आता है, Mutual Fund भी बेस्ट चीज है, लेकिन अगर आपके पास में एकमुश्त पैसा है तो आप Mutual Fund में निवेश कर सकते हैं। इंडेक्स Mutual Fund सबसे बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पर जो देश की जो शेयर मार्केट की टॉप फिफ्टी कंपनियां होती हैं उन्हें ही लिस्ट किया जाता है और वहीं पर आपका पैसा इन्वेस्ट होता है। तो कुल मिलाकर के Mutual Fund भी बेस्ट है। लेकिन यहाँ पर अगर आप SIP करते हैं, मान लीजिए आप ऐसे व्यक्ति हैं जिनके पास कि एकमुश्त पैसा नहीं है, आप मंथली हजार, पाँच सौ, दो हजार रुपए सेव कर सकते हैं और आप SIP करा सकते हैं। तो फिर दोस्तों आपको SIP जरूर करा लेना चाहिए, आपको देर नहीं करनी चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर हम आपको बताना चाहते हैं, आप जितने लंबे टाइम के लिए SIP करेंगे उतना जबरदस्त बेनिफिट आपको मिलेगा। आपका इन्वेस्टमेंट चाहे पांच सौ रुपए प्रतिमाह हो या हजार रुपए प्रतिमाह हो, ये मैटर नहीं करता है। हो सकता है आप ये दिमाग में सोच रहे हो कि अभी मैं कैसे शुरू करूं, मैं दो साल बाद शुरू करूंगा, लेकिन मैं जो अपनी इन्वेस्टमेंट है वो पांच सौ की जगह एक हजार रुपए कर दूंगा। लेकिन दोस्तों आपको जो रिटर्न मिलेगा वो उससे कम मिलेगा। तो इसलिए यहाँ पर टाइम का बहुत महत्व है। आपका तो सिर्फ पांच सौ रुपए है, क्योंकि यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है दोस्तों। आपने पहले महीने पांच सौ रुपए जमा किए, उसके बाद जब उस पे इंटरेस्ट लगा तो उस पाँच सौ रुपए का जो ब्याज बना, आपका जो इन्वेस्ट है वो तो पाँच ही सौ है, लेकिन उसका जो ब्याज हुआ उस पर ब्याज आपको मिलने लगा, फिर उसके ऊपर ब्याज जो बना उस पर आपको ब्याज मिलने लगा। तो दोस्तों कंपाउंडिंग का ये बेनिफिट होता है। वहां पर इन्वेस्टमेंट मायने नहीं रखती है, मायने क्या रखता है कि आपने कितने लंबे टाइम तक अपना पैसा शेयर मार्केट में निवेश कर रखा है। दोस्तों ये भी एक शेयर मार्केट का ही हिस्सा है, जो SIP है ये भी एक शेयर मार्केट का हिस्सा है। जो शेयर मार्केट के लोग जानकार हैं वो सीधे ट्रेडिंग करते हैं या शेयर मार्केट में अपना निवेश करते हैं और वहां पर रिस्क थोड़ा ज्यादा होता है, क्योंकि अगर वहां पर बेनिफिट होता है तो एकदम से बेनिफिट भी तगड़ा होता है, अगर नुकसान होता है तो नुकसान भी तगड़ा होता है। अब आपके पास ना ही समय है ना ही आपको शेयर मार्केट की जानकारी है, लेकिन आप भी पैसा शेयर मार्केट में लगा करके पैसा कमाना चाहते हैं, क्योंकि आज के समय में बैंकों में जो एफडी हो रही है या आप आरडी कर रहे हैं तो वहां से आपको रिटर्न नहीं मिल पा रहा, आपको छह सात परसेंट रिटर्न मिलता है और छह सात परसेंट ही महंगाई है, तो कुल मिलाकर के आपका पैसा जो है वो बढ़ नहीं रहा है, आप बराबर में हैं। अगर उससे कम आपको, अगर आपने पैसा अपने सेविंग अकाउंट में डाल रखा है तो फिर आपका पैसा डाउन हो रहा है, यानी कम हो रहा है। बढ़ने की जगह आपको लग रहा है कि मुझे तीन परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है और जबकि महंगाई छह परसेंट है तो तीन परसेंट तो आपका पैसा माइनस में जा रहा है। तो इसलिए दोस्तों सभी लोग सोचते हैं कि मैं ऐसी जगह कहीं पैसा रखूं जहां पर मुझे दस से बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट रिटर्न मिले। तो दोस्तों SIP यहां पर आपके पास बेस्ट ऑप्शन है। अब इसे आप कैसे करा सकते हैं? तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि आज के समय में बहुत सारे बैंक हैं जो डायरेक्ट ही आप अपने वहां के सेविंग अकाउंट या फिर करंट अकाउंट से ही SIP कर सकते हैं। उसके लिए जरूरी नहीं कि आप डीमैट अकाउंट खोलें, जबकि बहुत सारे लोग होते हैं जो नहीं जानते हैं डीमैट अकाउंट क्या है, हम नहीं खोलना चाहते। तो कुछ ऐसे बैंक हैं कि जहां पर आप जाएंगे तो डायरेक्ट आप उनके सेविंग अकाउंट से ही SIP ले पाएंगे और आप उसे अपने, अगर, अगर आप किसी ऐप के माध्यम से करना चाहते हैं तो बहुत सारे ऐप हैं। मैं किसके नाम लूं, एंजल वन हो गया, एंजल वन है, जीरोधा है, ग्रो है, इस तरह के बहुत सारे ऐप हैं। आप किसी का भी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, अपना एक डीमैट अकाउंट खोल लीजिए। डीमैट अकाउंट जीरो बैलेंस से खुल जाता है आसानी से, और जब आपका डीमैट अकाउंट खुल जाए तो आप वहीं से SIP कर सकते हैं, वहीं से आप अपने बैंक अकाउंट को लिंक कर सकते हैं और आपको एक डेट निश्चित करनी होगी, उस डेट को ऑटोमेटिक आपके खाते से पैसा ऑटो पे आप लगा दीजिए, उसमें ऑटो पे के माध्यम से हर महीने उस तारीख को पैसा आपके खाते से SIP में चला जाएगा। वहां पर जो शेयर मार्केट के हैं बहुत बहुत बड़े बड़े लोग बैठे हैं जो बहुत बड़े जानकार हैं, यानी विशेषज्ञ हैं शेयर मार्केट के। तो जो ये इसका नाम ही है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। जब आप SIP में मान लीजिए आपने एक हजार रुपए निवेश किया, तो वो क्या करते हैं भाई, आपको जानकारी नहीं, आपने अगर आप शेयर मार्केट में जाते हैं, आप एक हजार रुपए के शेयर बाय कर लेते हैं और उसके बाद शेयर मार्केट के जो रेट्स हैं, शेयर बाजार डाउन हो जाता है, तो आपके उस पैसे का लॉस हो जाता है। लेकिन जब आप पैसा SIP में निवेश करते हैं तो मान लीजिए आपने एक हजार रुपए शेयर मार्केट में निवेश किए SIP के थ्रू, तो वहां पर जो उसके जानकार हैं, जो इसके मास्टर हैं, उनके पास आपका फंड जाता है।
उस फंड को वो कम से कम दस जगह लगाते हैं, एक जगह वो नहीं लगाते हैं और दस ऐसी कंपनियों में लगाते हैं जिनका वो देखते हैं रिटर्न बहुत अच्छा रहा है, जो कंपनियाँ अच्छा परफॉर्म कर रही हैं, तो वहाँ पर वो दस जगह पर आपके सौ सौ रुपए लगाएँगे। अब आप सोच कर देखिए कि मान लीजिए उन दस कंपनियों में से अगर दो कंपनियाँ डाउन गई तो आठ तो निश्चित रूप से ऊपर जाएँगी। तो यही कारण होता है दोस्तों कि यहाँ पर आपको पंद्रह से बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट के रिटर्न मिल जाते हैं, जबकि हम आपको ये आइडिया नहीं होता है कि हम अपना पैसा कहाँ लगाएँ। ये इनडायरेक्ट रूप से ही आपका पैसा शेयर मार्केट में ही लगाया जाता है, लेकिन डायरेक्ट न लग करके आप इनडायरेक्टली लगाते हैं। वही चीज Mutual Fund में भी है कि यहाँ पर भी आप पैसा शेयर मार्केट में डायरेक्ट नहीं लगाते हैं, आपका जो फंड मैनेजर होता है वो आपका पैसा लगाता है, उसे पता है कौन सी कंपनियाँ अच्छा परफॉर्म करेंगी, किस कंपनी में हम पैसा लगाएँ तो हमें बेस्ट रिटर्न मिलेगा। इसलिए SIP और Mutual Fund दोनों ही बेस्ट हैं। तो आप लोगों को मैं राय देता हूँ कि SIP आज से ही शुरू कर दीजिए, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप चाहें तो अपना एक डीमैट अकाउंट खोल लीजिए, डीमैट अकाउंट खोल करके आप अपने मोबाइल से ही इसे मैनेज कर सकते हैं। सारी चीजें यहाँ पर आपको पता चल जाएँगी, एक फोलियो नंबर जनरेट हो जाएगा। आप चाहें तो कुछ बैंक्स है, वह उस बैंक में जा करके भी आप अपने करेंट अकाउंट या सेविंग अकाउंट से सीधे SIP की शुरुआत कर सकते हैं और आपको एक अमाउंट चुनना होगा। लेकिन दोस्तों मैं आपसे फिर कहूंगा कि यहाँ पर आपको सिर्फ एक ही चीज का ध्यान रखना है कि वो आपको जो टाइम चुनना है वो लंबा टाइम चुनना है। आपको कम से कम 10 साल या 15 साल या 20 साल के लिए निवेश करना है। जितने लंबे टाइम के लिए आप SIP कराएँगे उतना जबरदस्त आपको रिटर्न मिलेगा यहाँ पर, क्योंकि मैंने आपको बताया अगर पांच सौ रुपए भी प्रतिमाह आप कर देते हैं और इसे 30 साल तक आप चला लेते हैं तो दोस्तों 35 लाख रुपए के रिटर्न आपको मिलने वाले हैं 15% की यहाँ पर आपको इंटरेस्ट की दर से। तो कुल मिलाकर के आपको बहुत बड़ा अमाउंट मिल सकता है SIP के माध्यम से। लेकिन यहाँ पर आपको वेट करना होगा, लंबे टाइम तक आपको इंतजार करना होगा, आपको लंबे टाइम तक पैसा देना होगा। ऐसा नहीं है कि आप, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हम दो साल बाद, और दोस्तों इसमें यह भी विकल्प है कि मान लीजिए आपको कल पैसे की जरूरत पड़ जाती है, आपने शुरू किया, आपको छह महीने बाद पैसे की जरूरत पड़ जाती है तो आप अपना पैसा ले सकते हैं। ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती है कि आपने बीस साल के लिए, तीस साल के लिए करा रखा है तो आप, आपको बीच में पैसा नहीं मिलेगा। आपको जिस दिन पैसे की आवश्यकता हो आपको तुरंत पैसा भी मिल जाता है। तो ये भी यहाँ पर रिस्क नहीं होती है। मैंने आपको बताया कि ये आरडी का ही दूसरा रूप है, इसे एक तरीके से आप आरडी समझ सकते हैं। तो कुल मिलाकर के बस इसमें बेनिफिट ये होता है कि अगर आप बैंक में एक साल के लिए आरडी कराते हैं और एक साल से पहले आप तोड़ते हैं तो वहाँ पर आपको चार्जेस देने होते हैं, बैंक आपके ऊपर पेनाल्टी लगाता है। लेकिन SIP में ऐसा नहीं होता है, आपका जितना पैसा ब्याज समेत बनता है आपको पूरा का पूरा मिल जाता है। आप छह महीने बाद तोड़ दें, एक साल बाद तोड़ दें, दो साल बाद तोड़ दें, आप जब चाहे बीच में इसे ब्रेक कर सकते हैं। आपको लगता है कि मुझे नहीं चलाना SIP, तो आप अपना पूरा का पूरा पैसा ब्याज समेत वापस ले सकते हैं। आपका जो भी इंटरेस्ट बनेगा, आपका जो भी प्रिंसिपल है, वो पूरा आपको वापस कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आपके लिए SIP सबसे बेस्ट ऑप्शन है, आप इसमें देर मत करिए, SIP जरूर करा दीजिए।
अब आप कैसे कर सकते हो, तो इसके लिए आपको यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे कि किस तरह से आप अपना एक डीमैट अकाउंट खोल करके किस तरह से आप SIP की शुरुआत कर सकते हो और किस तरह से आप अपने सेविंग अकाउंट से उस डीमैट अकाउंट को लिंक करके SIP को शुरू कर सकते हैं। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो हम इस पर एक डिटेल से वीडियो बना देंगे कि डीमैट अकाउंट कैसे ओपन करें और SIP की शुरुआत अपने मोबाइल से कैसे करें। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि बहुत सारे बैंक हैं जो आपको खुद फैसिलिटी देते हैं कि आपको डीमैट अकाउंट नहीं खोलना है, आप हमारे बैंक में सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट ओपन करा लीजिए। जैसे कि HDFC bank है, वो आपको ये फैसिलिटी देता है कि आप अगर उनके अकाउंट होल्डर हैं तो आपको डीमैट अकाउंट की आवश्यकता नहीं है, आप उनके सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट से ही आप अपना SIP शुरू कर सकते हैं। दोस्तों आशा करते हैं बात आपकी समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।